हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब फ्रेंड? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो फिर आज मैं आपके लिए आंवले की रेसिपी लेके आई हूँ। तो आज है आंवले की अचार, जिसे हम बना लें, बना के इसे हम महीने भर सुरक्षित रख सकते हैं फ्रेंड। तो इसके लिए देखिए कच्चा आंवला है, इसे अच्छे से साफ धो लीजिए और धोने के बाद इसे हम कट कर लेते हैं। चाहे तो आप जो लाइन लाइन बना है वहाँ से आप इसे पीस पीस कर सकते हो, और नहीं तो आप इसको जैसा चाहो वैसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर सकते हो। बस गुठली को आपको बाहर निकालना है। तो मैं देखिए इसे ऐसे ही कट कर लेती हूँ। और सभी आंवला को जब कट हो जाएगा तो इसे आप धूप में डाल दीजिए दो से तीन घंटे के लिए, जिससे कि इसका जो पानी है वो थोड़ा सा सूख जाए। एकदम ज़्यादा नहीं सुखाना है, बस इसका पानी जो है वही सूखना चाहिए, क्योंकि पानी जब रहेगा तो ये अचार का ख़राब होने का डर रहता है। तो पानी को हमें सूखने के लिए धूप में हम डाल देते हैं, और नहीं तो आप पंखे के नीचे तीन से चार घंटा आप पंखे के नीचे छोड़ दीजिए तो भी इसका जो नमी है, पानी है, वो सूख जाता है। और आंवला जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, इसमें आयरन होता है, कैल्शियम होता है, जो हमारे आँखों के लिए, बालों के लिए, स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है फ्रेंड। तो इसे किसी न किसी रूप में खाते रहना चाहिए। अगर साल भर आप इसका सेवन करना चाहते हैं तो आप इसकी अचार या फिर लौंजी या फिर सूखा आंवला पाउडर बना के बहुत कई तरीके से इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो इसी में से आज एक रेसिपी है आपके लिए, जो कि है अचार। तो ये देखिए इसके लिए मसाले तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं ले ली हूँ सौंफ। तो यहाँ पर खड़ा सौंफ ले लीजिए, मोटा सौंफ जो आता है वो वाला। तो सूखे मसाले में मसाले बनाने के लिए यहाँ पे सौंफ और मेथी मेथी ले लेंगे फ्रेंड, खड़ा मेथी, और इसमें ले लेंगे सरसों। सरसों दाल चाहो तो आप दाल ले सकते हो, अगर आप दाल डाल रहे हैं तो उसे बाद में मिक्स करिएगा, यहाँ पर भूनना नहीं है उसे, उसे हल्का से रोस्ट करके मिलाते हैं। पर मैं यहाँ पे सरसों ले रही हूँ, सरसों दाना है ये। तो सरसों, सौंफ और मेथी को हम पहले भून लेते हैं और हल्का सा रोस्ट करके इसे हम, इसका रोस्ट करके हम एक पाउडर बना लेंगे। तो सभी को पहले अच्छे से रोस्ट कर लीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है अचार का। ये वाला जो पाउडर है इसे आप कोई भी अचार में डाल सकते हैं फ्रेंड, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ये देखिए रोस्ट हो गया है। रोस्ट होने के बाद थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, तब हम इसे मिक्सी के जो जार है उसमें डाल के इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। और आंवला को मैं तीन चार घंटे ऊपर सुखा के रखी थी, उसे अब ला ला कर उसे एक बर्तन में ले लेते हैं। तो ये देखिए आंवला को मैं एक बर्तन में ले ली हूँ, जिसमें मुझे इसे मिक्स करना है सभी मसाले को। और मसाले में मैं पाउडर बना ली हूँ। यहाँ पर जो पाउडर बनाई थी सौंफ, मेथी और सरसों का, उसको यहाँ पे डाल देती हूँ फ्रेंड। और उसके बाद हम डाल देंगे इसमें सूखे मसाले, जैसे कि है हल्दी और मिर्ची। तो मिर्ची में आप अच्छा कलर लाना चाहते हैं तो काश्मीरी लाल मिर्च भी आप डालिए और सिंपल मिर्ची तीखापन के लिए डालिए। तो मैं दोनों मिर्ची यहाँ पर डाल रही हूँ।
और यहाँ पर डाल देते हैं जीरा पाउडर। तो ये हो गया सूखे मसाले फ्रेंड। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक इसमें अच्छे से डालना है, क्योंकि नमक अगर कम होगा तो जो हमारा जो अचार रहता है ख़राब होने का डर रहता है। और इसमें डाल देंगे हींग और कलौंजी या फिर काला जीरा जिसे बोलते हैं, उसे हम यहीं पर खड़ा ही डालेंगे, क्योंकि खड़ा में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं तो कड़वा लगता है थोड़ा सा टेस्ट, तो मैं इसे खड़ा ही डालती हूँ। और यहाँ पर नमक बहुत अच्छे से डालना है, टेस्ट के अनुसार नमक बिल्कुल भी कम नहीं होना चाहिए। नमक अगर कम होगा तो अचार जो है वो ख़राब हो जाता है फ्रेंड। तो नमक को बिल्कुल आप अच्छे से डालिए और सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और उसके बाद इसे हम, मैं अभी इसे शाम को बनाते रही हूँ तो फ्रेंड इसे मैं रात भर ऐसे ही छोड़ देती हूँ अच्छे से मिक्स करके। और सरसों तेल को गर्म करके ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। और सवेरे इसमें हम सरसों तेल ऐड करेंगे। तो ये देखिए सवेरे को मैं इसको चेक करूँ तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है फ्रेंड, ये जो सवेरे देखने से। और हल्का हल्का मसाला जो है वो भीग गया है हल्का सा इसमें। अब हम इसमें डाल देंगे सरसों का तेल, जो कि गरम की थी रात को मैं, और उसे अच्छे से गर्म करके रख दी थी। उसके बाद जब अच्छे से ठंडे हो जाएगा तभी हमें इसे डालना रहता है। तो इसमें हम डाल देंगे सरसों तेल। सरसों तेल जितना आपको ज़रूरत होगा उतना आप डाल सकते हो। तो ये देखिए सरसों तेल मैं इसमें डाल के इसे मिक्स कर लेती हूँ। आप इसे तुरंत भी खा सकते हो फ्रेंड, क्योंकि आंवला तो बहुत अच्छा ही लगता है, उसको आप कच्चे में खा सकते हो। तो तुरंत आप ये अचार तैयार है आपका, तुरंत आप खाना शुरू कर सकते हो। और आप चाहते हो कि थोड़ा सा और सॉफ्ट होने के बाद खाना चाहते हो तो आप इसे एक दो दिन धूप में रख दीजिए और उसके बाद खाइए। और धूप में भी अगर नहीं रखोगे तो भी ये धीरे धीरे अचार जो है वो गल जाता है। तो इसे मैं धूप में नहीं रखूँगी फ्रेंड, बस घर में ही रखूँगी, क्योंकि मुझे इसका जो कच्चा टेस्ट है वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो जब ये धीरे धीरे पकेगा तब तक कच्चे का टेस्ट मैं पसंद करती हूँ तो कच्चा खा लूँगी। तो ये हो गया मेरा अचार तैयार। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल में अगर नहीं जुड़े अभी तक से तो जल्दी से जुड़ जाइए। और इस हफ्ते आपको कई प्रकार की आंवले की रेसिपी मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, क्योंकि आंवले बहुत फ़ायदेमंद होता है फ्रेंड। तो जो जो रेसिपी मैं बना रही हूँ वो आप सभी से मैं शेयर कर रही हूँ, तो ज़रूर आप भी ट्राई कीजिएगा इसमें से और मुझे बताइएगा अपना कमेंट। तो ये हो गया आज की रेसिपी। अब मैं आपसे बाद में मिलती हूँ फ्रेंड, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।